हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं मिसेस अन्नू रॉय आप सभी बच्चों का Competition Community में स्वागत करती हूँ। मेरे द्वारा आपको CGPSC प्री में पूछे जाने वाले सी सेट के दो जो सब्जेक्ट हैं वो कंप्लीट करवाए गए हैं, जो है हिंदी भाषा और छत्तीसगढ़ी भाषा। हमने ये पाया कि हमारे सभी वीडियोज़ में सारे बच्चों ने एक मांग रखी थी कि यदि एमसीक्यू भी सॉल्व करवा दिया जाता तो हमारी परीक्षा में बड़ी आसानी होती। उसी के मद्देनज़र मैं हिंदी भाषा के दो लेक्चर वीडियो आपके लिए लेकर आऊँगी, जिसमें सारे टॉपिक कवर कराए जाएंगे एमसीक्यू के माध्यम से, वैसे ही छत्तीसगढ़ी भाषा के। ठीक है, तो आज के वीडियो में हिंदी भाषा से संबंधित पार्ट वन का लेक्चर, जिसमें एमसीक्यू के कुछ क्वेश्चन जो हैं वो सॉल्व करवाए जाएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले आते हैं हिंदी भाषा का एमसीक्यू में पहला वन क्वेश्चन जो है आपके हिंदी से संबंधित प्रश्न को लेकर। ठीक है, तो सबसे पहले पूछा है यहाँ पर भाषा से संबंधित प्रश्न। ठीक है, जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ भाषा से संबंधित प्रश्न पूछा गया है। और क्या पूछ रहा है भाषा संबंधित प्रश्न में कि भारतीय भाषा परिवार के सदस्य निम्न में से नहीं है। ऑप्शन नंबर ए है एशियाटिक, ऑप्शन नंबर बी है द्रविडियन, ऑप्शन नंबर सी है Indo European, option number D है सेमेटिक और हेमेटिक। ठीक है, तो भाषा परिवार क्या है? जब किसी भाषा का जन्म एक मूल भाषा से होता है तो उसे भाषा परिवार कहते हैं। ठीक है, विश्व की संपूर्ण भाषाओं को तेरह भाषा परिवार में बांटा गया, जिसमें से चार भाषा परिवार का प्रयोग भारतवर्ष के अंदर किया जाता है। तो प्रश्न ने पूछा है कि निम्न में से कौन सी भाषा परिवार के सदस्य नहीं है जिसका प्रयोग भारत में किया जाता है। तो सबसे पहले दिया है एशियाटिक। एशियाटिक को हम आग्नेय, आग्नेय, आस्ट्रो भी कहते हैं। तो भारत के अंदर एशियाटिक भाषा परिवार का प्रयोग किया जाता है। दक्षिण भारत में प्राप्त द्रविड़ भाषा परिवार का प्रयोग किया जाता है। भारत यूरोपीय मिश्रित इंडो यूरोपियन यानी भारोपीय का भी प्रयोग किया जाता है। तो option number D Semitic Hamitic है, जिसका प्रयोग भारत के अंदर भाषा परिवार में नहीं किया जाता है। ठीक है, अब हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, question number two. Question number two क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर टू कहता है निम्न में से कौन सा शब्द अमात्रिक है। ठीक है, यहाँ आपके वर्ण से संबंधित प्रश्न है कि चार ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर ए कारखाना, ऑप्शन नंबर बी कलरव, ऑप्शन नंबर सी चहचहाना और ऑप्शन नंबर डी पंछी। तो निम्न में से कौन सा शब्द है जो अमात्रिक है, जिसमें मात्रा नहीं है? तो कारखाना में क में आ की मात्रा, ख में आ की मात्रा और न में आ की मात्रा है।
चहचहाना में ह में आ की मात्रा, न में आ की मात्रा है और सेम सिचुएशन पंछी कह रहा है तो प में अनुस्वर की मात्रा और छ में बड़ी ई की मात्रा। कुल मिलाकर कलरव ऑप्शन नंबर बी में किसी भी प्रकार की कोई मात्रा नहीं है। तो निम्न में से कौन सा शब्द अमात्रिक है? तो ऑप्शन नंबर बी कलरव अमात्रिक है। ठीक है, अब हम आते हैं अगले क्वेश्चन में। तो अगला क्वेश्चन क्या कहता है? अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री और ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है निम्न में से एक की वर्तनी शुद्ध है उसे पहचानिए। निम्न में से एक की वर्तनी शुद्ध है उसे पहचानिए। तो ऑप्शन नंबर ए है आविष्कार, ऑप्शन नंबर बी है देवार्षि, ऑप्शन नंबर सी है निशब्द और ऑप्शन नंबर डी है जमाता। ठीक है, तो यहाँ पर किसकी वर्तनी शुद्ध है कह रहा है, तो चार ऑप्शन में से एक है जिसकी वर्तनी शुद्ध है। तो देव ऋषि से होता है देवर्षि, तो यहाँ अनावश्यक जो है आ की मात्रा पाई गई है इसलिए अशुद्ध है। निःशब्द होता है न कि निशब्द। निःशब्द मतलब दोनों के मध्य में एक विसर्ग होता है जो यहाँ नहीं है इसलिए ये अशुद्ध है। यमाता होता है न कि जमाता होता है। ठीक है, तो यहाँ पर यह भी अशुद्ध है, लेकिन आविष्कार शब्द जो है वो पूर्ण रूप से शुद्ध है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। ठीक, तो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर फोर, अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर ने क्या पूछा है आपसे? क्वेश्चन नंबर फोर ने पूछा है दिए हुए शब्दों में भिन्न अर्थ वाला शब्द है। ठीक है, अब ऑप्शन को देखिए कि भिन्न अर्थ किस में है। एक दिया है option number A Atmaja, option number में बी डी में दिया है नंदिनी, ऑप्शन नंबर सी है भार्या और ऑप्शन नंबर डी है दुहिता। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो यह क्वेश्चन लिया है आपके लिए पर्यायवाची से। तो आखिर ये पर्यायवाची क्या होता है? एक ऐसा शब्द जिसका कि बहुत सारा नाम हो परंतु अर्थ केवल एक हो, जहां विकल्प के तौर पर पर्याय के रूप में उसे चयन किया जाए, तो विकल्पों का एक ऐसा संग्रह, ऐसे शब्द जो बहुत सारे नाम होकर एक अर्थ को प्रस्तुत करते हैं, उन्हें पर्यायवाची कहते हैं। तो आत्मजा कन्या का पर्याय है, नंदिनी भी कन्या का पर्याय है और दुहिता भी कन्या का पर्याय है, लेकिन भार्या हम पत्नी को कहते हैं, इसलिए इन शब्दों में भिन्न अर्थ वाला शब्द है ऑप्शन नंबर सी। क्लियर? अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव।
ठीक है, हाँ, क्या कह रहा है यहाँ पर दिया है आपको अपोजिट वर्ड से क्वेश्चन। तो पहली बात कि विलोम शब्द क्या है? गुण, स्वभाव, प्रकृति में यदि एक नाम अपने नाम के ठीक उल्टा, विरुद्ध, विपरीत हो, ऐसे शब्दों को विरुद्धार्थी, विलोम शब्द, उल्टे अर्थ वाले शब्द, विपरीतार्थक शब्द, या हम एंटीनेम्स कहते हैं या हम अपोजिट वर्ड्स कहते हैं। यहाँ दिया हुआ है शब्द चुस्त। चुस्त का विलोम, चुस्त है, कड़क है तो ढीला ढाला होता है। लचर यानी कि ढीली ढाली व्यवस्था, ठीक है। और जो सुस्त कहते हैं तो जो व्यक्ति चुस्त होता है उसका अपोजिट सुस्त भी होता है। लेकिन इन सबसे अलग है व्यस्त। व्यस्त का मतलब होता है जब हम बिजी होते हैं, ठीक है ना, हम किसी चीज़ में कार्यरत होते हैं तो उसे व्यस्त कहा जाता है। तो कुल मिला के चुस्त का विलोम नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी है जो चुस्त का विलोम नहीं है। क्लियर? अब आते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है आपका question number six. Question number six में कहा है अब्ज का अनेकार्थी नहीं है, ठीक है, अब्ज का अनेकार्थी नहीं है। तो सबसे पहले जानेंगे कि अब्ज आखिर क्या होता है। अब्ज का मतलब होता है जो जन्म लेता है, ठीक है, अब्ज का मतलब होता है जन्म लेता है। तो देखा जाए तो ऑप्शन नंबर ए है कमल, ऑप्शन नंबर बी है वर्षा, ऑप्शन नंबर सी है जे चंद्रमा और ऑप्शन नंबर डी है शंख। कहीं ना कहीं यहाँ सभी का संबंध जल से है, लेकिन चंद्रमा को छोड़कर। अब आप कहेंगे कि कैसे? जो पानी में जन्म लेता है, कीचड़ में जन्म लेता है, तो पंकज, नीरज, सरोज और हम उसे कमल कहते हैं, ठीक है। दूसरा, चंद्रमा भी जन्म लेता है, यानी कि जब रात्रिकालीन अवस्था होती है तो चंद्रमा उगता है और सूर्योदय अवस्था में चंद्रमा डूब जाता है, ठीक है। शंख भी जो है वह पानी में जन्म लेता है, लेकिन वर्षा जन्म नहीं लेती, ठीक है। तो अब्ज का अनेकार्थी नहीं है। तो अनेकार्थी क्या होता है कि एक ऐसा शब्द जिसका कि नाम तो एक हो परंतु प्रसंग के अनुसार अनेक प्रकार के अर्थ हो, ऐसे शब्दों को अनेकार्थी शब्द कहा जाता है। क्लियर? अब आते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है। और क्या पूछ रहा है क्वेश्चन नंबर सेवन? हाँ, अब यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है आपको तत्सम और तद्भव से। तो सबसे पहली बात, तत्सम क्या है और तद्भव क्या है। तत्सम मतलब संस्कृत के शब्दों का वैसे ही प्रभाव यदि हिंदी में किया जाए जिस रूप में वो संस्कृत में है, तो संस्कृत संबंधी सभी शब्दों को तत्सम शब्द कहा जाता है, ठीक है। आ गई बात समझ में? तो क्या पूछा है यहाँ पर कि तत्सम से परिवर्तित तद्भव परिवर्तित सही युग्म शब्द नहीं है। तो तद्भव क्या हुआ? तो तत्सम संस्कृत के शब्द को कहते हैं और तद्भव संस्कृत से परिवर्तित हिंदी शब्द को। एक बार और से ध्यान से समझेंगे। संस्कृत के शब्दों का हिंदी में उसी रूप में प्रयोग किया जाए जिस रूप में वो संस्कृत में है, तो those words which we taken from language of Sanskrit for use of our language Hindi, that called तत्सम शब्द। So all related Sanskrit words used in Hindi called तत्सम शब्द। तो संस्कृत के शब्द को संस्कृत रिलेटेड वर्ड्स कहलाते हैं हमारे लिए तत्सम। But Sanskrit word converted into Hindi, when Sanskrit words changed into Hindi, यानी कि संस्कृत के शब्दों का बगैर अर्थ में परिवर्तन किए हिंदी रूपांतरण वाले शब्द को तद्भव कहा जाता है। तो प्रश्न ने पूछा है, यहाँ जो आपको ऑप्शन दिए हैं कि तत्सम से तद्भव परिवर्तित सही युग्म शब्द, यानी कि कौन सा ऐसा जोड़ा है जो तत्सम तद्भव परिवर्तन में क्लियर नहीं है। ऑप्शन नंबर ए है कोटि, तत्सम शब्द है जिसका तद्भव करोड़ होता है, पंचकोटि दस कोटि कहता है, मतलब पाँच करोड़ दस करोड़, तो ये सही है। दूसरा द्विवर तत्सम शब्द का तद्भव देवर होता है, ये भी सही है, ठीक है। तिक्त मतलब कि तत्सम से तद्भव तीता होता है, ये भी सही है। लेकिन उट्र का मतलब ऊंट नहीं होता, क्योंकि उट्र नहीं बल्कि होता है उष्ट्र, ठीक, ठीक है। तो यदि हम कहें कौन सा सही नहीं है, तो उट्र तत्सम शब्द सही नहीं है। तो प्रश्न के अनुसार ए बी सी डी में जो तत्सम तद्भव का जोड़ा बनाया है उसमें ऑप्शन नंबर सी है जो तत्सम का शब्द यहाँ पर गलत है, मतलब ऑप्शन नंबर सी। क्लियर। अब हम आते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन पूछा है आपको क्वेश्चन नंबर एट में, और क्या पूछा है, निम्नांकित में से किस शब्द का निर्माण उपसर्ग से नहीं हुआ है। ठीक है, ध्यान से देखेंगे क्वेश्चन ने क्या पूछा है कि निम्नांकित में से किसका निर्माण उपसर्ग से नहीं हुआ है। ठीक है, उपसर्ग क्या होते हैं, उपसर्ग को हम कहते हैं प्रीफिक्स। ठीक है, किसी भी शब्द के पहले जुड़कर उस शब्द में नयापन, विकार, रूपांतरण पैदा करने वाले शब्द को उपसर्ग कहा जाता है। ठीक है, किसी भी शब्दांश के पहले जुड़ने वाले तत्व को उपसर्ग कहते हैं। तो यहाँ पर दिया है अवसाद, उन्नति, सज्जन और प्रहार। प्रश्न ने पूछा है कि इन चार में से कौन सा ऐसा शब्द है जिसमें प्रीफिक्स यूज नहीं किया गया है। ठीक है, तो देखा जाए तो उपसर्गों की संख्या में यहाँ हिंदी के, संस्कृत के, उर्दू के उपसर्ग इस्तेमाल किए जाते हैं। तो अब जो है वो संस्कृत का उपसर्ग है, ठीक है, उत धन नति से होता है आपका उन्नति, ठीक है, ये भी संस्कृत का उपसर्ग है। प्र जो है वो भी संस्कृत का उपसर्ग है। लेकिन अगर हम देखें तो सत धन जन से बनता है सज्जन, लेकिन उपसर्ग में कभी भी सत जैसा उपसर्ग नहीं होता। इसलिए अवसाद में अव उपसर्ग है, उन्नति में उत उपसर्ग है, प्रहार में प्र उपसर्ग है, परंतु ऑप्शन नंबर सी सज्जन में किसी प्रकार का भी उपसर्ग नहीं है। क्लियर? अब आते हैं आगे। अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, ठीक है। Question number nine, question number nine ने क्या कहा है? क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है कृदंत। क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है कृदंत प्रत्यय किन शब्दों के साथ जुड़ते हैं? तो आखिर उपसर्ग धातु शब्द के पहले जुड़ता है, तो प्रत्यय क्या होते हैं? प्रत्यय वो धातु शब्द के अंत में जुड़ने वाले होते हैं, ठीक है। तो प्रत्यय क्या है? किसी भी शब्द के अंत में जुड़ने वाले तत्व को प्रत्यय कहा जाता है, ठीक है। प्रश्न ने पूछा है कृदंत प्रत्यय। अब आपको मैं बता दूं कि प्रत्यय कितने प्रकार के होते हैं, तो प्रत्यय दो प्रकार के होते हैं, एक होता है कृत या होता है कृदंत प्रत्यय, जिसे हम प्राइमरी सफिक्स कहते हैं, और एक होता है हमारे लिए तद्धित प्रत्यय, जिसे हम नॉमिनल सफिक्स कहते हैं, ठीक है। तो जब नॉमिनल सफिक्स की बात की जाए तो वो क्या होते हैं? ऐसे प्रत्यय जो भाववाचक संज्ञा और नाम धातु क्रिया बनाने के लिए संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के धातु शब्द में जुड़ते हैं, उसे नॉमिनल सफिक्स या हम तद्धित प्रत्यय कहते हैं। लेकिन यदि किसी क्रिया के धातु में जुड़ता है जो प्रत्यय, उसे कृत या कृदंत कहते हैं। तो कृदंत प्रत्यय किन शब्दों के साथ जुड़ता है? तो कृदंत प्रत्यय जो है ऑप्शन नंबर डी क्रिया के साथ में जुड़ता है। क्लियर हो गई चीजें? ध्यान से समझिएगा। संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के साथ जो प्रत्यय जोड़े जाते हैं उन प्रत्ययों को तद्धित प्रत्यय कहते हैं। लेकिन यदि कभी किसी क्रिया के धातु में कोई प्रत्यय जुड़ता है तो उसे कृदंत या कृत प्रत्यय के नाम से पुकारते हैं। क्लियर हो गई चीजें? अब आते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन में, question number ten. Question number ten ने क्या पूछा है आपसे कि डॉक्टर जी भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे। इस वाक्य में डॉक्टर, एक मिनट ना मैं आपको इसको और थोड़ा सा करके बताती हूँ ताकि समझ में आ जाए आपको।
चलिए दिख रहा है, ठीक है, इतना तो समझ में आ गया होगा कि क्या लिखा है, ठीक है। थोड़ा सा इसको समझने की कोशिश करेंगे कि क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, ठीक है। क्वेश्चन ने पूछा है डॉक्टर जी भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे, इस वाक्य में डॉक्टर की संज्ञा बताइए। तो संज्ञा क्या होता है? किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। कितने प्रकार की होती है? पांच प्रकार की। अर्थ के आधार पर पांच प्रकार के और रचना के आधार पर तीन प्रकार की। अब रचना के आधार पर रूढ़, यौगिक और योग रूढ़ संज्ञा शब्द होते हैं। यानी कि शब्द की बात करें तो किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान का नाम बता रहा है तो पहली बात तो वो संज्ञा है, ठीक है। अब ये संज्ञा कितने प्रकार की है कह रहा है, तो अर्थ के आधार पर संज्ञा पांच प्रकार की होती है। व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, इसी प्रकार भाववाचक, समूहवाचक और पदार्थवाचक संज्ञा, ठीक है। प्रश्न में दिया है आपका ऑप्शन नंबर ए जातिवाचक, ऑप्शन नंबर बी भाववाचक, ऑप्शन नंबर डी समूहवाचक और ऑप्शन नंबर डी है आपका व्यक्तिवाचक, ठीक है। तो जातिवाचक संज्ञा क्या होती है? एक ही प्रकार के अनेक व्यक्ति, वस्तु या प्राणु प्राणी की जाति का बोध हो तो जातिवाचक संज्ञा यानी कि कॉमन नाउन होता है। सगे संबंध, रिश्ते, नाते, पद, व्यवसाय, प्राकृतिक तत्व, ये सब हमारे लिए जातिवाचक संज्ञा है। दूसरा भाववाचक संज्ञा, किसी भी संज्ञा शब्द की गुण, दोष, जात, भाव संबंधी भाव को बोध कराने वाला शब्द भाववाचक संज्ञा होती है, ठीक है, जिसे हम कहते हैं आपके भावनात्मक मनोभावों को अभिव्यक्त करता है, ठीक है। तीसरा होता है हमारे लिए समूहवाचक। एक ही प्रकार के अनेक व्यक्ति, वस्तु या प्राणी के समूह का बोध हो तो समूहवाचक संज्ञा यानी कि कलेक्टिव नाउन होता है, ये आपका एब्स्ट्रैक्ट नाउन होता है। और एक ही प्रकार के अनेक नहीं बल्कि एक ही प्रकार के व्यक्ति, वस्तु या प्राणी का बोध हो तो उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं, ठीक है। तो डॉक्टर जी भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे। अब डॉक्टर तो पद, व्यवसाय, कार्य है, तो क्या ये हमारे लिए जातिवाचक संज्ञा होगी? तो कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको ऑप्शन में दिया है जातिवाचक संज्ञा, क्योंकि किसी भी व्यक्ति, वस्तु, प्राणी की जाति का बोध कराता है। पद, व्यवसाय, कार्य, सगे संबंध, रिश्ते, नाते सब जातिवाचक संज्ञा में आते हैं। तो क्या डॉक्टर शब्द भी जातिवाचक संज्ञा है? ऐसे सिचुएशन में ध्यान रखिएगा कि वाक्य कहना क्या चाहता है। प्रश्न ने पूछा है डॉक्टर जी भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे, इस वाक्य में डॉक्टर की संज्ञा बताइए। अब यहाँ पर डॉक्टर कह रहा है और यहाँ राष्ट्रपति कह रहा है, तो आपको पता है कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति किसके बारे में बताया गया है। तो किसी व्यक्ति विशेष को यदि संबोधित कर रहा है तब वह जातिवाचक शब्द जो डॉक्टर, टीचर, प्रिंसिपल, प्रोफेसर, शिक्षक, गुरु, जो जातिवाचक शब्द है, यदि वह किसी व्यक्ति विशेष, एक ही व्यक्ति विशेष को संबोधित कर रहा है, तब वो हमारे लिए व्यक्तिवाचक की कैटेगरी में कन्वर्ट हो जाता है। तो ध्यान से समझेंगे कि हर व्यक्तिवाचक वाली संज्ञा शब्द यदि किसी जाति विशेष का बोध करेंगे तब वो जातिवाचक में चले जाएंगे, लेकिन जातिवाचक वाला शब्द यदि किसी व्यक्ति विशेष को संबोधित करेगा तो व्यक्तिवाचक में बदल जाता है। तो सेंटेंस में कहा है डॉक्टर जी भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे, तो यहाँ पर हमारे प्रथम राष्ट्रपति को संबोधित कर रहा है, जो दी गई उपाधि डॉक्टर है, तो डॉक्टर एक जातिवाचक शब्द होकर भी व्यक्ति विशेष को कह रहा है, इसलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन। ठीक है, अगला क्वेश्चन है इलेवन नंबर का क्वेश्चन, जो क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन इलेवन कह रहा है पक्षी ऊंची उड़ान उड़ रहे थे, पक्षी ऊंची उड़ान उड़ रहे थे, वाक्य में रेखांकित शब्द। ठीक है ना, अब यहाँ रेखांकित शब्द में एक थोड़ी सी टाइपिंग मिस्टेक हो गई है कि यहाँ पर अंडरलाइन नहीं किया है, तो ये है आपका अंडरलाइन वाला जो है आपके लिए मैं कर देती हूँ उड़ान। ठीक है, तो क्वेश्चन ने पूछा है पक्षी ऊंची उड़ान उड़ रहे थे वाक्य में रेखांकित शब्द में कौन सी संज्ञा है। पहला है आपका समूहवाचक, दूसरा है भाववाचक, तीसरा है जातिवाचक और चौथा है व्यक्तिवाचक। अभी आपको मैंने बताया था कि यदि किसी भी व्यक्ति, वस्तु या प्राणी के समूह का बोध हो तो समूहवाचक संज्ञा, जब किसी गुण, दोष, भाव, मनोभावों को अभिव्यक्त करता है तो भाववाचक संज्ञा, एक ही प्रकार के अनेक व्यक्ति, वस्तु या प्राणी के जाति का बोध हो तो जातिवाचक संज्ञा, और एक ही व्यक्ति वस्तु का बोध हो तो वहां पर व्यक्तिवाचक संज्ञा होती है। लेकिन यदि ऐसे तत्व चाहे वह तरल अवस्था में हो या ठोस अवस्था में हो, जैसे नापा और तौला जा सके और जिससे दूसरे पदार्थ का निर्माण किया जा सके, उसे पदार्थवाचक संज्ञा कहते हैं। तो पक्षी ऊंची उड़ान भर रहे हैं कहता है, ठीक है, तो उसका गुण भाव बता रहा है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी होगा इसका आंसर, समूह नहीं होगा। अगर प्रश्न ये कहता कि पक्षी वृंद आसमान में उड़ रहे हैं में कौन सी संज्ञा है, तो पक्षी वृंद कहने से वो हमारे लिए समूहवाचक संज्ञा हो जाती। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी भाववाचक संज्ञा कि पक्षी का गुण दोष बता रहा है कि वो क्या कर रहा है, ऊंची उड़ान भर रहा है। ठीक है, अब आते हैं अगले क्वेश्चन में।
अगला क्वेश्चन दिया है, पश्चिमी हिंदी में आने वाली नहीं है। चलिए यहाँ भी फिर से आपको क्वेश्चन दे दिया है आपकी भाषा से। तो जब मैंने आपको एक्सप्लेन किया था तो बताया था कि भारतवर्ष के अंदर संविधान के द्वारा पहले चौदह भाषाएं, फिर पंद्रह, फिर नए संशोधन में तीन मिलाकर अठारह और नए अंतिम संशोधन के अनुसार चार भाषाओं को मिलाकर अठारह प्रकार की बाईस प्रकार की भाषाएं भारतवर्ष में बोली जाती हैं। ठीक है, तो हिंदी क्षेत्र जिसके अंतर्गत हिंदी वहाँ की राजभाषा होती है, ऐसे क्षेत्रों को हिंदी क्षेत्र कहते हैं। तो उन्हें पांच वर्ग में बांटा गया है, पूर्वी हिंदी, पश्चिमी हिंदी, बिहारी हिंदी, राजस्थानी हिंदी और पहाड़ी हिंदी। प्रश्न ने पूछा है पश्चिमी हिंदी में, पश्चिमी हिंदी में आने वाली हिंदी कौन बोली कौन सी नहीं है? तो पश्चिमी हिंदी में आने वाली नहीं है ब्रजभाषा, खड़ी बोली, मारवाड़ी और बुंदेली। तो एक बार चीज़ क्लियर कर दूं कि पश्चिम के तरफ बोली जाने वाली हिंदी में शौरसेनी, इसी प्रकार आपकी ब्रजभाषा, बुंदेली, बांगरू, खड़ी बोली आती है। लेकिन इनमें से मारवाड़ी की बात करें तो जयपुरी, मारवाड़ी, मालवी, हेवा, मेवाड़ी, हाड़ौती, ढूंढाड़ी, ये सभी राजस्थानी हिंदी के अंतर्गत आती हैं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आंसर है ऑप्शन नंबर सी मारवाड़ी, जो पश्चिमी हिंदी में नहीं आती। ठीक है, अब हम आते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के बाद में क्वेश्चन नंबर थर्टीन ने क्या पूछा है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन पूछता है कि निम्न में से नवनिर्मित वर्ण कौन सा है। अब यहाँ पर फिर से आपकी वर्णमाला से संबंधित प्रश्न पूछ लिया गया है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए है डमरू का ड, ऑप्शन नंबर बी है अंग, ऑप्शन नंबर सी है अड़ और ऑप्शन नंबर डी है ढ। नियम के अनुसार इनके अंदर भी आपको एक हलंत लगाया जाना था, जो टाइपिंग में मिस्टेक हो गई थी। ठीक है, तो नवनिर्मित वर्ण कौन सा है? डमरू का ड मूर्धन्य वर्ण, टमाटर का ट वर्ग का ट ठ ड तीसरा वर्ण है, इसलिए ये हमारे लिए मूर्धन्य वर्ण हुआ। अंगा क वर्ग का पंचम वर्ण है, ठीक है, स्पर्श वर्ण हुआ। इसी प्रकार ढक्कन का ढ भी ट वर्ग का ट ठ ड ढ चौथा वर्ण है, तो ये मूर्धन्य वर्ण है। ठीक है, ये आपका कंठव्य वर्ण है और ये भी आपका मूर्धन्य वर्ण है। लेकिन एक ऐसा वर्ण जो किसी भी व्यंजन के मध्य में या व्यंजन के अंत में आता है, तो एक नवनिर्मित यानी कि उत्क्षिप्त, आप उसे द्विगुण या द्विस्पृष्ट कहते हैं, या हम इसे ताड़न जात कहते हैं, या हम इसे फ्लैप कॉन्सोनेंट या टैप कॉन्सोनेंट कहते हैं, जो हिंदी शब्दों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि यदि हम कहते हैं जूड़ा, यदि हम कहते हैं पापड़, ठीक है, यदि हम कहते हैं लड़ाई, ऐसी सिचुएशन में ये जो शब्द है ये वर्ण है अड़ा, इसे नवनिर्मित वर्ण कहा जाता है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, और क्वेश्चन नंबर 14 ने क्या पूछा है, मैंने सभी से कह दिया वाक्य में सर्वनाम है, ठीक है। तो संज्ञा के बदले प्रयोग होने वाले शब्द को क्या कहा जाता है, सर्वनाम कहा जाता है। वो शब्द जो संज्ञा के बदले प्रयोग होते हैं ऐसे शब्द को सर्वनाम कहा जाता है। तो मैंने सभी से कह दिया वाक्य में सर्वनाम है। ऑप्शन नंबर ए है व्यक्तिवाचक सर्वनाम, ऑप्शन नंबर बी है प्रथम पुरुष, ऑप्शन नंबर सी है उत्तम पुरुष और ऑप्शन नंबर डी है आपका सभी। तो सर्वनामिक शब्द की यदि बात की जाए तो सर्वनामिक शब्द की खासियत क्या है कि वो शब्द जो संज्ञा के बदले प्रयोग किया जाता है ऐसे शब्द को सर्वनाम कहा जाता है। तो व्यक्तिवाचक संज्ञा के बदले प्रयोग होने वाला शब्द व्यक्तिवाचक सर्वनाम है। दूसरी बात, जिसमें अपनेपन का बोध हो वो है हमारे लिए निजवाचक सर्वनाम। निश्चित जो पास या दूर में है उसका बोध कराने वाला निश्चित सर्वनाम, जो निश्चित नहीं है तो अनिश्चित सर्वनाम, और एक सर्वनाम से दूसरे सर्वनाम का संबंध बताने वाले को संबंध सूचक सर्वनाम, और किसी व्यक्ति विशेष से प्रश्न पूछा जाए तो उसे हम प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। क्लियर हो गई चीजें? तो आपको यहाँ पर दिया हुआ है कि मैंने सभी से कह दिया कहता है, तो यहाँ पर है आपका ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सभी। क्योंकि व्यक्तिवाचक सर्वनाम क्या होते हैं, किसी भी व्यक्ति विशेष के द्वारा अपने नाम के बदले अगर किसी प्रयोग किया जाए तो व्यक्तिवाचक संज्ञा के बदले प्रयोग होने वाला शब्द है व्यक्तिवाचक संज्ञा। जहां पर तीन प्रकार के पर्सन होते हैं, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन। वक्ता जो स्वयं अपने आप के बारे में बात करता है तो उसे हम प्रथम पुरुष कहते हैं, उससे दूसरा नाम उत्तम पुरुष भी कहा जाता है। इसलिए यह जो मैंने शब्द है यह व्यक्तिवाचक भी है, प्रथम पुरुष भी है, उत्तम पुरुष। इसलिए ऑप्शन नंबर सी कि यह मैंने सभी से कह दिया वाक्य में सर्वनाम है, वो व्यक्तिवाचक सर्वनाम का प्रथम पुरुष और आपका उत्तम पुरुष, ठीक है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर 15, निजवाचक सर्वनाम का उदाहरण किस विकल्प में है? जिस सर्वनाम का प्रयोग वक्ता स्वयं के विषय में बताने के लिए करता है, जिस सर्वनाम के द्वारा अपनेपन का बोध हो उसे निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए है कोई, ऑप्शन नंबर बी है कौन, ऑप्शन नंबर सी है स्वयं और ऑप्शन नंबर डी है सो।
कोई का प्रयोग हम अनिश्चित सर्वनाम के लिए करते हैं, कौन का प्रयोग हम प्रश्नवाचक के लिए करते हैं और सो का प्रयोग हम संबंध सूचक सर्वनाम के तौर पर करते हैं। तो जिस सर्वनाम में अपनेपन का बोध हो तो option number C is right answer, ठीक है। जिस सर्वनाम में अपनेपन का बोध हो, आप, स्वयं, स्वतः, खुद, ये सब हमारे लिए निजवाचक सर्वनाम की श्रेणी में आते हैं, ठीक है। अब हम आते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, वीरता का वचन बताइए। वीरता का वचन बताइए कहता है तो संज्ञा और सर्वनाम की एकता या बहुलता का बोध कराने वाले शब्द को वचन कहा जाता है। संस्कृत में तीन प्रकार के वचन, अंग्रेजी और हिंदी में दो प्रकार के वचन पाए जाते हैं। एक संख्या का बोध कराने वाला एक वचन और एक से ज़्यादा हो गए तो बहुवचन होते हैं। बहुवचन बदलने के लिए कुछ उपसर्ग और कुछ प्रत्यय के इस्तेमाल के द्वारा वचन परिवर्तन किया जा सकता है, परंतु कुछ शब्द ऐसे होते हैं या तो वो हमेशा एक वचन में होते हैं और या तो वो हमेशा बहुवचन में होते हैं, इनमें कोई परिवर्तन नहीं किया जा सकता। तो वीरता, घृणा, बहादुरी, प्रेम, नफरत, दया, मया, छाया, क्रोध, याचना, भीख कहता है, सब हमेशा एक वचन में होते हैं। तो वीरता का वचन बताइए तो वीरता हमेशा एक वचन में होते हैं, उसे वीरता का पुरस्कार मिला कहते हैं, उसमें वीरता दिखाई कहते हैं, ठीक है। सभी सैनिकों ने अपनी वीरता का प्रदर्शन किया कहते हैं, तो वीरता एक वचन शब्द है, ठीक है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन के बाद आता है सेवनटीन, और सेवनटीन ने क्या पूछा है? क्वेश्चन नंबर आपका सेवनटीन, ठीक है। सेवनटीन ने पूछा है एक वचन बहुवचन का गलत जोड़ी वाला युग्म है, ठीक है। यहाँ पर फिर से दिया है तत्सम तद्भव की तरह, ठीक। तो क्या पूछा है कि एक तरफ दिया है एक वचन और दूसरे तरफ दिया है बहुवचन, तो इन चार में से कौन सा ऐसा शब्द है जिसमें एक वचन से बहुवचन का परिवर्तन जो किया गया है वो सही नहीं है? मतलब एक वचन बहुवचन का गलत जोड़ी वाला कौन सा युग्म है? शाला से शालाएं होती है, हम कभी-कभी आ साउंडिंग वर्ड को हम ए में बदलते हैं, तभी तो लता से लताएं, गुफाएं, माताएं होती है। बुढ़िया से बुढ़ियां होती है, क्योंकि हम या को या में बदलते हैं तो चिड़िया से चिड़िया हो जाती है, पुड़िया से पुड़ियां हो जाती है, ठीक है। रानी से रानियां हो जाती हैं, ठीक है ना। कभी-कभी हम ई से इया में बदलते हैं तो कली से कलियां, तिथि से तिथियां होती है, लेकिन राजा से राजाओं होता है, न कि राजाएं। इसलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जिसमें एक वचन से बहुवचन का परिवर्तन सही नहीं है। क्लियर हो गई चीजें। अब आते हैं आगे।
अ, अगला है आपका क्वेश्चन नंबर 18, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 18 ने क्या पूछा है आपसे? क्रिया शब्द में अनुकरणात्मक क्रिया कौन सी नहीं है? तो क्रिया है क्या? किसी भी कर्ता के द्वारा किए जाने वाले कार्य को क्रिया कहते हैं। शब्द का वह रूप जिसे किसी कार्य का करना या किसी कार्य का होना पाया जाए उसे क्रिया कही जाती है। यह क्रिया कर्म के आधार पर दो प्रकार की होती है, सकर्मक और अकर्मक। जिस वाक्य में कर्म पाया जाता है सकर्मक, कर्म नहीं पाया जाता तो अकर्मक क्रिया कहलाती है। दूसरी बात कि जो क्रिया की जा रही है उस क्रिया को देखा जाए तो आपके अर्थ के आधार पर क्रिया में सामान्य क्रिया, संयुक्त क्रिया, नाम धातु क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया और एक होती है अनुकरणात्मक क्रिया। ऑप्शन कह, कह रहा है प्रश्न कि क्रिया शब्द में अनुकरणात्मक नहीं है। तो अनुकरण का मतलब क्या होता है? जब किसी आवाज या ध्वनि की नकल पर कोई क्रिया के शब्द बनते हैं तो ऐसी क्रिया को अनुकरणात्मक क्रिया कहते हैं। तो घोड़े की आवाज से हिनहिन की आवाज से हिनहिनाना हुआ, बकरी की आवाज से मिमियाना हुआ, दरवाजे में खटखट से खटखटाना हुआ, लेकिन झुठलाना जैसा कोई अनुकरणात्मक क्रिया नहीं होती। तो किसी आवाज की नकल पर बनने वाली क्रिया को अनुकरणात्मक क्रिया कहते हैं। तो चार ऑप्शन में से ऑप्शन नंबर बी झुठलाना जो है वह अनुकरणात्मक क्रिया नहीं है। क्लियर? अब आते हैं आगे। आगे क्या पूछ रहा है? क्वेश्चन नंबर 19, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 19 ये पूछ रहा है निम्न में कौन सी क्रिया सजातीय क्रिया है? ठीक है, तो सजातीय क्रिया क्या होती है? एक ही जाति से संबंधित क्रिया जैसे आपके होते हैं तो उसे हम सजातीय क्रिया कहते हैं। जहाँ एक क्रिया का रिपीटेशन हो जाए तो उसे हम क्रियात्मक रूप दे देते हैं, तो सजातीय क्रिया कहलाती है। किताब पढ़ी कहता है तो किताब पढ़ना, तो यहाँ पर ये आपका सजातीय क्रिया नहीं है। पानी पिया कह रहा है तो भी सजातीय नहीं है। चख कर कह रहा है तो पूर्वकालिक है। लेकिन लड़ाई लड़ी तो लड़ना क्रिया है, लड़ना क्रिया है। तो एक ही क्रिया को यदि वो क्रियात्मक रूप दे देता है, जैसे खाना खाना कहते हैं, ठीक है, इसी तरह यदि हम कहते हैं मार मारा कहते हैं, इसी प्रकार हम एग्जाम्पल के तौर पर कहते हैं गीत गाया कहते हैं, ठीक है ना, लेख लिखा कहते हैं, ठीक है। तो जहाँ पर एक क्रिया को सजातीय कहते हैं, ठीक है, तो वहाँ होती है सजातीय क्रिया, ठीक है। लड़ाई लड़ी कहते हैं, ठीक है ना, गीत गाया कहते हैं, खाना खाया कहते हैं, तो उसे हम कहते हैं सजातीय क्रिया, ठीक है। तो 19 का है answer number option number D, ठीक। अब आते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन में।
नेक्स्ट वन क्वेश्चन है ट्वेंटी, वर्तमान काल का भेद नहीं है। तो किसी भी कार्य के करने के समय का जो बोध कराता है उसे हम कहते हैं काल। काल तीन प्रकार के हैं, वर्तमान, भूत और भविष्य काल। जिस काल में वर्तमान समय में कार्य के होने का सूचक हो वर्तमान, कार्य समाप्ति का सूचक है भूतकाल, आगामी समय में कार्य के होने का सूचक है भविष्यकाल। क्लियर हो गई चीजें। प्रश्न जो है वो प्रेजेंट टेंस से पूछा है, वर्तमान काल का भेद नहीं है। तो वर्तमान काल में जहां भेद नहीं है तो ऑप्शन नंबर ए है सामान्य वर्तमान, जहां कार्य सामान्य तौर पर वर्तमान समय में सोने का सूचक है, मैं पढ़ता हूं, तुम जाते हो, सामान्य वर्तमान काल, ठीक है। अपूर्ण, जहां वर्तमान में क्रिया शुरू तो हुई परंतु पूरी नहीं हुई, बच्चा खेल रहा है, माता भोजन पका रही है, अपूर्ण वर्तमान काल। पूर्ण सातत्य वर्तमान, जहां वर्तमान में क्रिया शुरू तो हुई परंतु अब तक चल रही है तो उसे पूर्ण सातत्य वर्तमान काल कहते हैं। दो घंटे से बच्चा बाहर खेल रहा है, ठीक है। तो सिंपल प्रेजेंट टेंस, ये आपका present continuous tense, present perfect continuous tense. लेकिन आसन्न जो है इसका मतलब होता है अभी अभी का, और ऐसी घटना जो अभी समाप्त हुई है उसे आसन्न भूतकाल कहते हैं। इसलिए ऑप्शन नंबर बी है जो भूतकाल का एग्जाम्पल है, तो वर्तमान काल का भेद में ऑप्शन नंबर बी आसन्न वर्तमान काल नहीं होता, ठीक है। अब आते हैं आगे। आगे क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, और ट्वेंटी वन ने क्या पूछा है, किस वाक्य में क्रिया सामान्य भूतकाल में है, ठीक है। तो भूतकाल का मतलब क्या है कि ऐसे वाक्य जहां कार्य के समाप्ति का सूचक हो उसे भूतकाल कहते हैं। और भूतकाल के प्रकार में सामान्य भूतकाल यानी कि कार्य के सामान्य तौर पर समाप्ति का सूचक हो तो उसे सामान्य भूतकाल कहेंगे। किस क्वेश्चन क्या कहता है, उसने पुस्तक पढ़ी, उसने पुस्तक पढ़ी थी, उसने पुस्तक अभी पढ़ी, उसने पुस्तक पढ़ ली थी। तो जहां पर सामान्य तौर पर <coughs> सॉरी <coughs> जहां किसी भी कार्य का सामान्य तौर पर क्रिया की समाप्ति मात्र का सूचक हो वहां होता है सामान्य भूतकाल, मतलब सिंपल पास्ट टेंस। तो यहाँ आंसर है ऑप्शन नंबर ए कि उसने पुस्तक पढ़ी। अब आप बोलेंगे उसने पुस्तक पढ़ी थी, अभी पढ़ी, पढ़ ली थी। उसने पुस्तक पढ़ी थी कहता है तो पूर्णता का सूचक है, इसलिए पूर्ण भूतकाल होगा। पढ़ ली थी कहता है तो अभी कार्य समाप्ति का पूर्णता है, इसलिए पूर्ण भूतकाल होगा। अभी पढ़ी कहता है थोड़े ही समय पहले पूरा किया तो आसन्न भूतकाल होगा। लेकिन कार्य सामान्य तौर पर समाप्ति का बोध हो तो सामान्य भूतकाल कहते हैं। तो उसने पुस्तक पढ़ी कहकर ऑप्शन नंबर ए सामान्य भूतकाल की श्रेणी में आता है। क्लियर। अब आते हैं आगे।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, मुझे लाल गुलाब पसंद है, वाक्य में विशेषण है। विशेषण क्या है? किसी भी संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द को विशेषण कहा जाता है। विशेषण वह शब्द होता है जिसके द्वारा विशेषता बताई जाती है। विशेष्य वो होता है जिसके विषय में विशेषता बताई जाती है। क्वेश्चन ने क्या पूछा है? क्वेश्चन ने कहा है मुझे लाल गुलाब पसंद है। अब यहाँ पर गुलाब विशेषण है जिसकी विशेषता है कि वो कैसा है, लाल है। ऑप्शन दिया है गुणवाचक, ऑप्शन बी है परिमाणवाचक, ऑप्शन सी संख्यावाचक, ऑप्शन डी है तुलनावाचक। जब किसी संज्ञा और सर्वनाम के संख्या संबंधी विशेषता बताए निश्चित और अनिश्चित तो संख्यावाची विशेषण, नाप तौल संबंधी विशेषता बताए निश्चित और अनिश्चित तो परिमाणवाचक विशेषण, और यदि गुण स्वभाव में तुलना करके विशेषता बताएं तो तुलनात्मक विशेषण होता है। लेकिन रूप, रंग, आकार, प्रकार, स्वाद, गंध, दिशा, था ना, स्थान, ठीक है, इन सबसे संबंधित यदि गुण दोष संबंधी विशेषता बताएं तो वहाँ गुणवाचक विशेषण होता है। गुलाब जो है, मुझे लाल गुलाब पसंद है कहता है, तो यहाँ पर गुलाब की विशेषता है कि वो कैसा है, लाल है, इसलिए यहाँ ऑप्शन नंबर ट्वेंटी टू का आंसर है ऑप्शन नंबर ए गुणवाचक विशेषण। ठीक है, अब आ जाते हैं अगले क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री ने क्या पूछा है? सभी छात्र हड़ताल पर चले गए, विशेषण बताइए। अब यहाँ पर सिर्फ ये कहा है विशेषण बताइए, टाइप्स ऑफ एडजेक्टिव पूछा है। क्या वो परिमाणवाचक विशेषण है यानी कि क्वालिटेटिव एडजेक्टिव है क्या, सॉरी क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव है क्या, क्या वो न्यूमेरिकल एडजेक्टिव है, क्या वो इंडेफिनिट न्यूमेरिकल एडजेक्टिव है, क्या ऑप्शन नंबर बी और सी दोनों है, यही पूछ रहा है। तो सभी छात्र कह रहा है तो वी डोंट काउंट है ना, मतलब हम काउंट नहीं कर सकते, सभी कहने से संख्या गिनी नहीं जा रही। यहाँ छात्र विशेषण है, उनकी विशेषता बताई जा रही है सभी के द्वारा, लेकिन संख्या निश्चित नहीं है। तो पहली बार कि विशेषण में संख्यावाची विशेषण और परिमाणवाचक में अंतर क्या है कि परिमाण जो होता है वह नाप तौल होता है, ऐसी वस्तु जिसे नापा और तौला जा सके तो परिमाण है, लेकिन जिसे काउंट किया जा सकता है, गिना जा सकता है, वो संख्यावाची है। यदि निश्चित संख्या है दस, बीस, पंद्रह, पहला, दूसरा, तीसरा, तो निश्चित संख्या, लेकिन जो काउंटेबल नहीं है तो अनकाउंटेबल न्यूमेरिकल्स या इनडेफिनिट न्यूमेरिकल्स काउंटेबल में अगर हम कहें तो इनडेफिनिट काउंटेबल न्यूमेरिकल्स या हम अनकाउंटेबल न्यूमेरिकल्स यानी कि संख्या निश्चित नहीं होने पर अनिश्चित संख्या होगी। तो पहली बात, सभी छात्र हड़ताल पर चले गए कहता है, तो ये हमारे लिए संख्यावाची विशेषण है। अब संख्यावाची विशेषण में ये अनिश्चित संख्या को बता रहा है, इसलिए इसका आंसर हम क्या लेंगे, इसका आंसर लिया जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बी और सी दोनों, कि यह एग्जाम्पल संख्यावाची है और संख्यावाची में भी अनिश्चित संख्यावाची विशेषण है। क्लियर। अब आते हैं आगे। अगला है हमारे लिए क्वेश्चन नंबर 24, और क्या कह रहा है 24 कि यदि जल विभाग पुल्लिंग शब्द है तो चिकित्सालय शब्द क्या है। तो शब्द का वो रूप जो किसी संज्ञा के स्त्री या पुरुष होने का बोध कराता है, ऐसे शब्दों को हम लिंग कहते हैं। संस्कृत में तीन प्रकार के लिंग होते हैं, परंतु हिंदी भाषा में केवल दो प्रकार का लिंग पाया जाता है। पुरुष जाति का बोध कराने वाला पुल्लिंग और स्त्री जाति का बोध कराने वाला शब्द स्त्रीलिंग की श्रेणी में आता है। तो जल विभाग यदि पुल्लिंग है तो चिकित्सालय शब्द में कौन सा लिंग है पहचानना है। तो जो भी विशिष्ट स्थान होते हैं, वाचनालय, मंत्रालय, ग्रंथालय यदि हम कहते हैं, चिकित्सालय, भोजनालय, देवालय कहते हैं, तो जितने भी विशिष्ट स्थान होते हैं वो सभी पुल्लिंग की श्रेणी में आते हैं। ठीक है, तो चिकित्सालय, जल विभाग, विद्युत विभाग यदि कहता है तो सब पुल्लिंग की श्रेणी में आते हैं। ठीक है, अब हम आते हैं अगला क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 25। ठीक है, और 25 क्या कहता है, 25 कहता है निम्न में पुल्लिंग शब्द नहीं है। ठीक है, यहाँ अनाज का नाम दिया हुआ है, मूंग, चावल, बाजरा और चना, और प्रश्न पूछता है कि निम्न शब्दों में से पुल्लिंग शब्द कौन सा नहीं है, मतलब चार में से कोई एक है जो स्त्रीलिंग की श्रेणी में आता है। तो यदि देखा जाए तो चावल, बाजरा और चना पुल्लिंग कहते हैं। चावल, तिल, मटर, चना, ज्वार, मक्का, ये सब हमारे लिए पुल्लिंग की श्रेणी में आते हैं। लेकिन मूंग, अरहर कहता है, उड़दी कहता है, ठीक है, इसी प्रकार शर्करा कहता है, दालचीनी कहता है, है ना, तो ये सब हमारे लिए स्त्रीलिंग में आते हैं। तो निम्न में से पुल्लिंग शब्द नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए मूंग जो है वो स्त्रीलिंग शब्द नहीं है। ठीक है, सॉरी पुल्लिंग शब्द नहीं है, बाकी तीन पुल्लिंग है और मूंग जो है वो हमारे लिए स्त्रीलिंग है। ठीक है, अब आते हैं आगे।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, पाव रोटी कैसा शब्द है? ठीक है, तो इतिहास, उद्गम, उद्भव, स्रोत के आधार पर शब्द कितने प्रकार के होते हैं? तो वहाँ पर मैंने आपको बताया था तत्सम, फिर मैंने बताया था तद्भव। स्थानीय बोलचाल के अंदर लोक भाषाओं से प्राकृत से अपभ्रंशित होने वाले ऐसे शब्द जिनकी व्युत्पत्ति अज्ञात हो देशज होते हैं, और भारत राज्य में बाहर से आए हुए शब्दों को विदेशज कहते हैं। तो यहाँ कह रहा है पाव रोटी कैसा शब्द है। जब हम बात कर रहे हैं विदेशज की, तो भारत देश से बाहर से आए हुए शब्दों को यदि प्रयोग किया जाता है, अरबी, फारसी, तुर्की, पुर्तगाली, रूसी, डच, चीनी, जापानी, ठीक है ना, इटालियन, मैक्सिकन, यूनानी, ठीक है, पश्तो, ये सब हमारे लिए विदेशज शब्द होते हैं, ठीक है। तद्भव हिंदी शब्द का, संस्कृत शब्द का हिंदी रूपांतरण वाला शब्द तद्भव होता है, और संस्कृत के शब्द का प्रभाव हमारे लिए तत्सम होता है। लेकिन संकर क्या होते हैं? दो भाषा शब्द से मिलकर बने हुए शब्द को हम संकर शब्द कहते हैं। जहां पर पाव रोटी कह रहा है तो रोटी जो है हमारे लिए तद्भव शब्द है, और पाव शब्द जो है वो हमारे लिए विदेशज है, ठीक है। रेडियो तरंग, परीक्षा बोर्ड, दवा खाना, ऑपरेशन कक्ष कहता है, माल गोदाम, घड़ी साज कहता है, ठीक है। इसी प्रकार देखा जाए तो हम कह सकते हैं फिल्म उत्सव कहता है। तो सब हमारे लिए आपका संकर शब्द की श्रेणी में आते हैं। अब हम आते हैं आगे। 27 पूछ रहा है झरोखा शब्द की पहचान कीजिए। झरोखा शब्द की पहचान कीजिए कहता है, तो झरोखा शब्द में ऑप्शन दिया है अरबी, फारसी, देशज और तद्भव, ठीक है। तो अरबी की बात करें तो यहाँ पर मुस्लिम शब्द का इस्तेमाल जहाँ होता है, फारसी जहाँ मुस्लिम शब्द का इस्तेमाल होता है, अदा, अमीर यदि कहता है, अल्लाह कहता है, खून खराबा कहता है, इसी प्रकार खरगोश कहता है, इसी तरह जनाजा कहता है, इसी तरह हमारे लिए कहता है, तालीम कहता है, तो सब हमारे अरबी फारसी में है। तद्भव आपको पता ही है कि हिंदी का शब्द तद्भव कहलाता है, लेकिन देशज क्या होते हैं? किसी साउंड इफेक्ट पर यदि हम कोई शब्द बना देते हैं, जैसे गड़गड़ाना, फटफटाना, खटखटाना, इसी प्रकार कुड़कुड़ाना, चिड़चिड़ाना, किटकिटाना, है ना, ये सब देशज होते हैं। तो झोला, टांग, थैला यदि हम कहते हैं, पेट, ठुमरी कहते हैं, डिबिया कहते हैं, ठीक है, गड़गड़ भटभट ठक ठक कहते हैं। उसी प्रकार झरोखा कहें तो झरोखा भी हमारे लिए देशज शब्द की श्रेणी में आते हैं, ठीक है। आगे समझ में? अब आता है अगला प्रश्न। अगला प्रश्न क्या पूछ रहा है? 28 ने पूछा है घुड़सवार कैसा शब्द है, ठीक है, घुड़सवार कैसा शब्द है। तो यदि हम इतिहास के आधार पर तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज और संकर देखते हैं तो हम पाते हैं कि कुछ शब्द ऐसे होते हैं कि बेस्ड ऑन फॉर्मेशन भी होता है, मतलब कि रचना या बनावट के आधार पर। तो सबसे पहला है आपके लिए रूढ़ शब्द। तो रूढ़ क्या होता है? रूढ़ शब्द का मतलब होता है स्वतंत्र सत्ता या पहचान रखने वाला ऐसा शब्द जिसे दो खंड में बांटा नहीं जा सकता, जिस परंपरा के नियम से बंधे थे वैसे ही प्रयोग किए जाते हैं, ऐसे शब्दों को हम रूढ़ शब्द कहते हैं। ठीक है, दूसरा, दो शब्द से मिलकर बने हुए शब्द जिसे आवश्यकता के अनुसार दो भाग में बांटा जा सकता है उन्हें यौगिक शब्द कहते हैं। संधि, समास, उपसर्ग, प्रत्यय की प्रक्रिया से निर्मित शब्दों को यौगिक शब्द कहा जाता है। लेकिन यौगिक की तरह दो शब्द से मिलकर बना जो आवश्यकता अनुसार दो भाग में बट जाए इसलिए यौगिक भी है, लेकिन परंपरा से बंधा हो तो रूढ़ हो जाता है, इसलिए योग रूढ़ कहते हैं। और तत्सम का मतलब होता है संस्कृत के शब्द का हिंदी में उसी रूप में प्रयोग किया जाना। प्रश्न पूछ रहा है कि घुड़सवार कैसा शब्द है। अगर हम देखें तो घुड़सवार कह रहा है मतलब कि घोड़े पर सवार। ठीक है, कहीं ना कहीं घोड़े पर सवार कहकर यह एक समासिक शब्द पद है, और समासिक शब्द पद जिसमें हमने दो शब्दों को बड़ी आसानी से अलग कर दिया, इसलिए आपका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, घुड़सवार जो है वो ऑप्शन नंबर बी यौगिक शब्द है। क्लियर हो गई चीजें। अब आते हैं आगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी ट्वेंटी नाइन क्या पूछता है कि कृष्ण का स्त्रीलिंग शब्द क्या होगा। कृष्ण का स्त्रीलिंग शब्द क्या होगा? क्या option number A Krisha, option number B Krishni, option number C Krishna और ऑप्शन नंबर डी कृष्णा। ठीक है, तो शब्द का यदि पुल्लिंग है तो स्त्री में बदलने के लिए कुछ स्त्री सूचक प्रत्यय का प्रयोग किया जाता है। जैसे हम अ को आ में बदल देते हैं, किसी प्रकार हम नी लगाते हैं, हम ईनी लगाते हैं, ठीक है, हम आइन लगाते हैं, ठीक है, अक को हम ईका करते हैं। ठीक है, आगे समझ में। तो कभी हमने ये पाया है कि मोर से मोरनी, ठीक है, पंडित से पंडिताइन, ठीक है, हंस से हंसिनी बन जाती है, गायक से गायिका बन जाती है। इसी प्रकार जब किसी शब्द का पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बदलना हो तो आ प्रत्यय का भी प्रयोग किया जाता है। तभी तो कृष्ण से हो जाती है कृष्णा, प्रियतम से प्रियतमा, प्राचार्य से प्राचार्य, शिष्य से हो जाती है शिष्या। ठीक है, जिस तरह देवर से आनी प्रत्यय लगाकर देवरानी लगाते हैं, वैसे ही हम आदर्श जो कृष्ण है उसका स्त्रीलिंग बनाने के लिए आ प्रत्यय का प्रयोग करते हैं, इसलिए कृष्ण का स्त्रीलिंग शब्द होगा हमारे लिए कृष्णा। ठीक है, अब हम आते हैं आपके अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, राधा सभी से होशियार है। राधा सभी से होशियार है, विशेषण में तुलना का कौन सा आधार है? ठीक है, क्वेश्चन पूरा नहीं दिख रहा होगा जूम करने की वजह से, तो ध्यान से समझिए मैंने क्या पूछा है। राधा सभी से होशियार है, विशेषण में तुलना का कौन सा आधार है? तो विशेषण की तुलना क्या होती है? जब किसी गुण स्वभाव में एक व्यक्ति या वस्तु की तुलना दूसरे से की जाती है तो वह तुलनात्मक विशेषण होता है। तुलना करने के लिए हम हिंदी में गुण संबंधी विशेषता बताते हैं, अच्छा भला बुरा कायर कपटी है, संख्या संबंधी विशेषता बताते हैं, मात्रा संबंधी बताते हैं। वैसे ही तुलना करते समय जब विशेषण का स्वरूप होता है तो यहाँ पर विशेषण के तुलना के तीन आधार अंग्रेजी से हिंदी में लिए गए हैं। क्योंकि जब हिंदी व्याकरण को लिखा गया तो किशोरीदास वाजपेयी जी का कहना है, आपके कामता प्रसाद गुरु जी का कहना है कि उस समय अंग्रेजी भाषा और संस्कृत भाषा के नियमों से लेकर हिंदी भाषा के व्याकरण को लिखा गया। तो इंग्लिश में जिस तरह डिग्री है, positive, comparative and superlative degree, ठीक है, संस्कृत में मूल अवस्था, उत्तम अवस्था और उत्तमावस्था है, परंतु हिंदी में हम केवल केवल तुलना करते हैं, यह अच्छा, इससे यह अच्छा, सबसे यह अच्छा। लेकिन यहाँ पर कुछ कह रहा है सभी से, मतलब जब साधारण से तुलना हो तो वह हमारे लिए मूल अवस्था होती है, दो के मध्य तुलना हो तो उत्तर अवस्था होती है, और सभी के मध्य तुलना हो तो उत्तमावस्था होती है। मतलब कि positive degree, comparative degree and superlative degree. प्रश्न ने क्या कहा है? सभी से। अगर कहता है राधा होशियार है तो मूल अवस्था होती, राधा मोहन से होशियार है तो उत्तरावस्था होती, पर कह रहा राधा सभी से होशियार है तो यहाँ है आपका सुपरलेटिव डिग्री, मतलब कि मूलावस्था, उत्तरावस्था को छोड़कर यहाँ पर उत्तमावस्था, ठीक है। तो आज के वीडियो में मैंने आपको बेसिक सी चीज़ें कंप्लीट करवाई हैं। आने वाले वीडियो में बचे हुए टॉपिक जिसमें है उपसर्ग, प्रत्यय वगैरह सब मैंने आज करवाया। आने वाले टॉपिक में बचा हुआ सेक्शन जो है आपका, जो है वाक्य विचार, जो है आपका अविकारी शब्द, संधि, समास, मुहावरा, लोकोक्ति है, ठीक है, और वाक्यांशों का एक शब्द है, वो हिंदी एमसीक्यू पार्ट टू में मैं आपके लिए लेकर फिर से उपस्थित होंगी। तो ऐसे ही मेरे साथ बने रहिए। हमारे चैनल्स के द्वारा, हमारे Competition Community के द्वारा जो भी आपको एमसीक्यू बताए जाएंगे या जो भी आपको पढ़ाया जा रहा है अपनी CGPSC परीक्षा के लिए, उन सभी को अपने साथ पढ़ाई में लेते हुए चलिए। तो मेरे सभी बच्चों को मेरे साथ जुड़े रहने के लिए thank you so much and God bless you.